हाई दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूग चैनल सानभी कुकिंग बेकिंग पर आज हम बनाएंगे जटपट बने वाले अंडे की एक नई रेसेपी तो वीडियो को बिना इस किप की पुड़ा जरूर देखिए इसके लिए हम लेंगे कड़ी पत्ता अधरक लस राई जीरा उरतदार चनादार कटी हुई प्याज पिसी हुई टमाटर पास से छे अंडे आप अपने अकॉर्डिंग अंडा कम्या ज्यादा कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब लेंगे हम एक पैन उसमें डालेंगे हम सरसु का तेल आपके पास जो अब लेवल हो तेल आप वो ले सकते हैं जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर हम राई जीरा और चनादार उरतदार सभी को हम इसमें डालेंगे और जब इससे अच्छी खुसबू आने लगे फिर हम इसमें डालेंगे साबुत लाल मेर्च और साथ ही डालेंगे हम इसमें हींग और आप डालेंगे हमें इसमें कड़ी पत्ता और साथ ही डालेंगे हम इसमें कटा हुआ प्याज सभी को अच्छे से मिला लेंगे हल्का गूल्डेन होने तक हमें प्यास को पकाना है और अब डालेंगे हम अदरक लसन का पेस्ट और इसे हाई फ्लेम पे हम एक मिनर तक पकाएंगे लसन जब हमारी अच्छे से पक जाएगी तब हम डालेंगे इसमें अपने सुखी मसाले और साथ ही थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे भी अच्छे से हम मिला लेंगे गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मसाले को और ले रिलिज होने तक हम पकार लेंगे गैस की फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे अब डालेंगे हम इसमें स्वादन सा नमक और नमक डालने के बाद भी हमें ओली डिलेज होने तक पकाना है बिल्कुल इसी तरह मसाले से हमारे ओली डिलेज हो चुकी है अब हम डालेंगे इसमें पिसी हुई टमाटर टमाटर को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है बस हमें 2-3 मिनट ही पकाना है अच्छे से मिक्स करके हम इसे एक मिनट के लिए ढग देंगे एक मिनट के बाद हम फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर एक मिनट के लिए हम कवर करेंगे और फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब डालेंगे हम पानी पानी डालते वर आपको एक बात का धियान रखना है हमें इस रेसिपी में ज्यादा पानी नहीं डालना है और अब डालेंगे हम इसमें अंडा आपको यहाँ पे अंडे को केरफुली डालना है ताकि हमारा ये येलो वाला जो पाथ है वो फूटे नहीं एके करके हम अपने सारे अंडे को इसमें डालेंगे केरफुली हम सभी अंडे को अच्छे से डालेंगे उसके बाद हम येलो वाले पाथ पे हम यहाँ पे ब्लैक पेपर और थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसा सब्झेल करेंगे। कि अगर पीडियो पसंद़ आई हो तो लाइकFit chem जाश को पर इक सब्सक्राइब कि ये नहीं पसंद़ नहाई हो तो डिस्लाइकusta करांगे। थांक्यू फूल वाचिंग